आज पूरी रीडिंग में मैंने सिर्फ KARMA की बात करी और देखो फॉरगिवनेस का कार्ड आया है। कैन यू बिलीव दिस, कितना मैसिव शिफ्ट होगा ये। उन्होंने तो आपके साथ बहुत ज़्यादा गलत करा है, जिसको लेकर आप बहुत ज़्यादा चिंतित हो, आप बहुत ज़्यादा परेशान हो। लेकिन आज की रीडिंग्स में हम चेक करेंगे क्या KARMA बैकफायर करेगा, क्या KARMA आपके फेवर में काम करेगा। जी हाँ। <clears throat> हे दालवीज, how are you all, कैसी है मेरी लवलीज आर्मी? मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। आज की रीडिंग्स कुछ खास होगी, कोई अलग विषय पर, टॉपिक पर होगी, जहाँ पर देखा जाएगा कि KARMA उनके ऊपर बैकफायर करेगा या देखो मैं ये नहीं बोलूँगी कि उनके साथ गलत हो या उनके साथ बुरा हो, लेकिन हमें कहीं ना कहीं ये लगता है कि कहीं ना कहीं उन्होंने हमें बहुत इमोशनली हर्ट करा है, बहुत परेशान करा है, मेंटली बहुत ड्रेन हुए हैं। तो देखेंगे कि क्या डिवाइन हमारे फेवर में आगे आने वाले समय में कुछ करेगा या चीज़ें ऐसे ही रहेगी या कोई बदलाव नहीं होंगे। साथ ही साथ लेंगे आज की रीडिंग्स में एंजल गाइडेंस। नो मैटर आप किस पर्सन से रिलेटेड आज एक क्वेश्चन, एक प्रश्न रख रहे हैं, ये आपकी चॉइस है। मैं आपको रीडिंग्स को देखकर बताऊंगी कि डिवाइन का क्या इंडिकेशन है मेरे व्यूअर्स के लिए। डिटेल रीडिंग्स करेंगे, फिर एंजल गाइडेंस के थ्रू जानेंगे कि डिवाइन का क्या संकेत है। ध्यान रखें, उस इंसान के बारे में मन ही मन सोचें जिनसे रिलेटेड आप आज की रीडिंग्स डिज़ायर करते हैं, आज की रीडिंग्स चाहते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग्स और देखते हैं यूनिवर्स का संकेत मेरे व्यूअर्स के लिए, क्या KARMA बैकफायर करेगा। डिवाइन गाइड करें हमारे, मेरे व्यूअर्स के फेवर में चीज़ें कब होगी, मेरे व्यूअर्स के फेवर में चीज़ें कब होगी, मेरे व्यूअर को या मेरे व्यूअर्स को कब तक चीज़ें फेवरेबल बनेगी, क्या सोच रहा है वो इंसान या क्या चल रहा है उसके माइंड में, क्या उसको एहसास है, क्या उसको एहसास है कि उसने हमारे साथ गलत करा है, उसने हमें इमोशनली इतना हर्ट करा है, क्या उन्हें एहसास है कि हम ही हैं जो चीज़ों को लेकर नेगेटिव होते जा रहे हैं। ओके, सो मेरे पास बहुत सारे कार्ड्स आ गए हैं। पहला कार्ड आया है दैट इज़ द हैंगमैन का, दूसरा कार्ड आया है टेन ऑफ कप्स का, तीसरा कार्ड हमारे पास आया है टू ऑफ वॉन्ड्स का, next card we have page of swords, next card we have the empress, next card we have queen of swords. Female energies बहुत स्ट्रॉन्ग दिख रही है मुझे। देखो मैंने कहा फीमेल एनर्जीज बहुत स्ट्रॉन्ग दिख रही है। एट ऑफ सोर्ड्स और बॉटम डेक का कार्ड हमारे पास है फोर ऑफ सोर्ड्स। भाई ये बात तो हंड्रेड परसेंट सच है कि जिसने भी आपको लेके चीज़ें गलत करने की कोशिश करी है, ख़राब करने की कोशिश करी है, वो इंसान आज भी आपके लिए सोचता है। वो इंसान आज चीज़ों को लेकर, मुझे ऐसा लगता है ना कि बहुत ज़्यादा फंसा हुआ या बहुत ज़्यादा चीज़ों के अंदर ना प्रेशर फील करता है। सबसे पहला एनर्जी जो मेरे यहाँ सामने आई है दैट इज़ बहुत ज़्यादा खुद को फंसा हुआ महसूस करते हैं, क्लैरिटी नहीं बना पा रहे, मुझे आगे क्या करना चाहिए, मुझे चीज़ों को कैसे अच्छा करना है, मुझे चीज़ों में कैसे डिसीजंस बनाने हैं, ये बिल्कुल भी क्लियर नहीं है।
लेकिन ये कोई फीमेल लेडी भी हो सकती है। हो सकता है आप थर्ड पार्टी को लेकर सोच रहे हो हो सकता है आपकी कोई फ्रेंड हो, आप उनसे रिलेटेड सोच रहे हो, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कार्ड्स के अकॉर्डिंगली कि समवेयर जो मेरे सामने पिक्चर आ रही है, ये इंसान अभी अपने रियलाइजेशन फ़ेज़ में है। ये इंसान चीज़ों को लेके सोचता बहुत है, ये इंसान चीज़ों को लेके महसूस बहुत करता है, लेकिन आपको बता नहीं पाता कि इनके दिमाग में क्या चल रहा है। चलिए पहले कार्ड्स को क्लैरिफाई करेंगे और देखते हैं डिवाइन का संकेत। I am so sorry, मेरे को टॉन्सिल्स हो रखे हैं इसलिए मैं बार बार ऐसे कर रही हूँ। <laughs> आधे लोगों को इंस्टाग्राम स्टोरी से पता ही चल गया होगा। देखते हैं एक एक करके कार्ड्स को क्लैरिफाई करेंगे और देखेंगे कि क्या संकेत देना चाह रहे हैं डिवाइन कार्ड्स का। चलिए स्टार्ट करते हैं। डिवाइन गाइड करें मेरे व्यूअर्स को। The hangman की एनर्जी क्या इंडिकेशन दे रही है? The hangman की, the hangman का कार्ड क्या एनर्जी दे रहा है? The hangman का कार्ड क्या एनर्जी दे रहा है? The hangman का कार्ड क्या एनर्जी दे रहा है? बहुत सारे कार्ड्स हैं, प्लीज़ डिवाइन गाइड करें। The hangman का कार्ड क्या एनर्जी दे रहा है? The hangman का कार्ड मेरे व्यूअर्स को क्या एनर्जी दे रहा है? ओके, सो मेरे पास जो कार्ड आया है the fool. ये इंसान एक ऐसे जोन में बैठा हुआ है जहाँ पर इनको चीज़ों का एहसास बहुत है और ये चीज़ों के अंदर ना फंसा हुआ ज़्यादा महसूस कर रहा है, बोल नहीं पा रहा है, अपने अंदर की बातें आपके साथ शेयर नहीं कर पा रहा है जो इनके दिमाग में चल रहा है। ये कोशिश करते हैं कि ये आपके पास वापस आएँ और आपसे चीज़ें क्लैरिफाई करें, आपको अपने मन की बातें बोलें जिन जो इन्होंने पास्ट में करा है। इनकी एनर्जी को देखकर ऐसा क्लियरली मुझे समझ में आता है कि कहीं ना कहीं ये आज भी इन चीज़ों के बारे में सोचते हैं। देखो कितनी उदासी है, फाइव ऑफ कप्स का कार्ड है जो कि इंडिकेशन दे रहा है, बहुत उदासी है चीज़ों को लेकर, बहुत ज़्यादा माइंडसेट चल रहा है, लेकिन क्लियर नहीं बता पा रहे हैं, क्लैरिटी नहीं दे पा रहे हैं कि मैं क्या करूं, मैं कैसे चीज़ों को बेटर करूं, मैं कैसे अपने अंदर की बातें बोलूं। वहाँ पर ये बहुत कंफ्यूज हो जाता है पर्सन, लेकिन ये क्लियरली समझ में आ रहा है कि कहीं ना कहीं आज भी इस समय ये उस लॉस को महसूस कर रहे हैं जो इन्होंने आपके साथ करा है। ये उस चीज़ को सोचते हैं कि यार मैंने इस जोश में आकर ये चीज़ों को आके कर तो दिया, लेकिन अंदर ही अंदर एक उदासी, अंदर ही अंदर एक ऐसी एनर्जी है जहाँ पर इनको एहसास होता है कि मैंने अपनी लाइफ में बहुत बड़ी गलती करी है। टेन ऑफ कप्स का कार्ड क्या इंडिकेशन दे रहा है डिवाइन? टेन ऑफ कप्स का कार्ड क्या इंडिकेशन दे रहा है? टेन ऑफ कप्स का कार्ड क्या इंडिकेशन दे रहा है? प्लीज़ डिवाइन गाइड करिए। टेन ऑफ कप्स का कार्ड क्या इंडिकेशन दे रहा है? टेन ऑफ कप्स का कार्ड क्या इंडिकेशन दे रहा है? प्लीज़ डिवाइन गाइड करें। Okay, we have two cards आ गए हैं भाई मेरे हाथ में। जजमेंट का कार्ड है, टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है, बॉटम डेक का कार्ड भी लूँगी मैं, किंग ऑफ कप्स का कार्ड है। मैंने कहा ना इमोशनल बहुत है अब अपनी गलती एहसास कर रहे हैं, अब अपनी गलती को समझ पा रहे हैं कि जो मैंने पास्ट में इनके साथ करा वो मैंने बहुत गलत करा है। वो बर्डन, वो प्रेशर आज भी इनके दिमाग में है जिसको लेकर ये खुश नहीं हैं, अंदर ही अंदर बहुत इमोशनल हो रहे हैं। और मुझे तो लगता है कि ये पर्सन अनएक्सपेक्टेड वे में आपसे आके चीज़ें बोलेगा जो इन्होंने आपके साथ गलत किया है, जिसकी वजह से आप इमोशनली बहुत हर्ट हुए हो। इनको अंदर ही अंदर एक्सेप्ट हो रहा है वो पुराना समय जहां आप लोग इंजॉय करते थे, जहां पर आप लोग समय स्पेंड करते थे, एक दूसरे का समय बिताते थे, वो चीज़ ये पर्सन बहुत सोच रहा है। तो कहीं ना कहीं मेंटली प्रेशर तो है, बर्डन तो है, लेकिन इमोशनली पर्सन बहुत है। फर्स्ट कार्ड में भी देखा, सेकंड कार्ड में भी देखा, पर्सन बहुत इमोशनल हो रहा है। टू ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड क्या इंडिकेशन दे रहा है डिवाइन? टू ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड क्या इंडिकेशन दे रहा है? ओ my God, बहुत सारे कार्ड्स आ गए हैं, लेकिन मैं इतने सारे कार्ड्स नहीं लूँगी, दो या तीन, not more than that. Please divine guide करें। टू ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड क्या इंडिकेशन दे रहा है? ठीक है, कार्ड ज़्यादा ही आएंगे। टू ऑफ वॉन्ड्स का इंडिकेशन दे रहा है टू ऑफ वॉन्ड्स। बहुत कंफ्यूजन है, बहुत कंफ्यूजन है, समझ नहीं आ रहा मैं कैसे चीज़ें करूं। आप में से बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे अपने लवर्स का नाम भी लिया है, I guess अपने लवर्स को लेकर भी क्वेश्चन रखा है। कुछ लोगों ने यहाँ पे थर्ड पार्टी से रिलेटेड भी क्वेश्चन रखा है। लेकिन ये इंसान जिसको आप डील कर रहे हो, ये ऐसा सोचता है कि ये रिलेशनशिप को मैं ख़त्म तो नहीं होने दूंगा, इस रिलेशनशिप को मैं अच्छा बनाने की कोशिश करूँगा। जो भी पास्ट में हुआ है, जो भी चीज़ें ख़राब हुई हैं पास्ट में आप दोनों के बीच में, ये उसको ठीक करने की हिम्मत रखते हैं। इनके अंदर ये फील होता है कि मैं इन चीज़ों को ख़त्म नहीं होने दूंगा। कुछ लोगों के माइंड में ऐसा चल रहा होगा कि उनके साथ रिलेशन एंड है या रिलेशन में बिल्कुल भी कम्युनिकेशन नहीं है, लेकिन the fool के कार्ड ने इंडिकेशन पहले ही हमें दे दिया है, किंग ऑफ कप्स के कार्ड ने इंडिकेशन पहले ही दे दिया है कि स्टेबिलिटी बनेगी। The world के कार्ड ने इंडिकेशन दे दिया है कि ये रिलेशन ख़त्म अभी नहीं होगा, कहीं ना कहीं अनएक्सपेक्टेड वे में ये पर्सन फिर से कम्युनिकेट करेगा और चीज़ों को अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट अच्छा बनाने की कोशिश करेगा। पेज ऑफ सोर्ड्स का कार्ड क्यों है यूनिवर्स, प्लीज़ गाइड करें। पेज ऑफ सोर्ड्स का कार्ड क्या इंडिकेशन, क्या मैसेज देना चाहता है? पेज ऑफ सोर्ड्स का कार्ड क्या इंडिकेशन, क्या मैसेज देना चाहता है डिवाइन, प्लीज़ हमें गाइड करें। फाइव ऑफ पेंटिकल्स, पास्ट का इशू है ये, लड़ाई झगड़ों की वजह से ऐसा लगता है सेपरेशन हो गया है, ब्रेकअप हो गया है, बातचीत बिल्कुल बंद हो गई है। उस पास्ट के समय को, उस पास्ट के जोन को बहुत मिस करते हैं, उस पास्ट के सिचुएशन के बारे में बहुत सोचते हैं और उस समय को लेकर आज भी इनको बहुत बुरा फील होता है। करंट सिचुएशन, करंट स्टेटस उस पर्सन का ऐसा लग रहा है कि अंदर ही अंदर ना एक लॉस, मैंने शुरुआत में पहले ही आपको बोला था कि उस लॉस को ये महसूस कर रहे हैं। अगेन देखो फिर से वो कार्ड इंडिकेशन दे रहा है कि बहुत उदास हैं क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि मैंने अपनी लाइफ की सबसे कीमती चीज़ खो दी। जो एक रिलेशनशिप शुरुआत से बहुत बढ़िया था, जो एक रिलेशनशिप शुरुआत से मुझे वो हर चीज़ दिया करता था जो मैं चाहता था, चाहती थी। The empress का कार्ड क्या इंडिकेशन दे रहा है यूनिवर्स? The empress का कार्ड क्या इंडिकेशन दे रहा है? The empress का कार्ड क्या इंडिकेशन दे रहा है? प्लीज़ डिवाइन गाइड करें। किंग ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड आया है द एम्प्रेस के साथ। ओके, ऐसा लगता है बहुत सारे लोगों ने यहाँ पर फीमेल लेडी से रिलेटेड भी क्वेश्चन रखा है, थर्ड पार्टी से रिलेटेड भी हो सकता है आपने क्वेश्चन रखा हो कार्ड्स की रीडिंग के टाइम पर। लेकिन देखो मेरे सामने जो इमेज है उसको देखकर ये क्लियरली मुझे समझ में आता है, क्लियरली ये फील होता है कि समवेयर नो मैटर पास्ट में जो भी चीज़ें हुई हैं एक अच्छी शुरुआत दिख रही है, कम्युनिकेशन बन सकता है, चीज़ों को क्लियर करने की, चीज़ों को बेटर करने की कोशिश ये अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट कर सकते हैं। क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड क्यों है यूनिवर्स? क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड क्यों है? क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड क्यों है? क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड क्यों है यहाँ पर? गाइडेंस दीजिए। Wow, three of cups, reunion, reconciliation की एनर्जी बहुत स्ट्रांग है। Bottom deck we have ace of pentacles, एक अच्छी बिगनिंग वो इंसान डिज़ायर तो करता है, ऐसा नहीं है कि चीज़ें ख़त्म हो गई हैं, ऐसा नहीं है कि चीज़ों का एंड है। बहुत सारे लोग आजकल you know ये चीज़ सोचते हैं कि छोटी मोटी लड़ाइयाँ हो जाती हैं, छोटे मोटे झगड़े हो जाते हैं तो पूरा रिलेशनशिप का एंड हो जाता है। ऐसा नहीं होता। मैं आपको एक बात बताऊं, बहुत सारे क्लाइंट्स ऐसे आते हैं जो बोलते हैं कि अगर उनको ऐसा बोल दिया जाता है कि आप सामने से कॉल मैसेज बिल्कुल भी ना करें, तो पता है सबसे पहला क्वेश्चन उनका क्या होता है? ठीक है, मैं आपके कहने से कॉल या मैसेज तो नहीं करूँगा या नहीं करूँगी, पर वो इतने समय में मुझे भूल तो नहीं जाएगा, वो इतने समय मुझसे रिश्ते ख़त्म तो नहीं कर देगा। ये एक बहुत बड़ा you know miscommunication आप लोग के अंदर होता है। भले सामने फिजिकली इंसान आपको नहीं दिखा रहा है या वो एक्शंस नहीं ले रहा है रिलेशनशिप के लिए, लेकिन मेंटली उसके दिमाग में चीज़ें चलती हैं जो हमें एहसास नहीं होती, जिसके बारे में हमें पता नहीं होता, लेकिन वो उस वो इंसान उन चीज़ों के बारे में बहुत सोचता है। तो ऐसा बिल्कुल भी ना सोचा करें कि बातचीत नहीं होती, गलत नहीं होता, you know बातचीत नहीं होती, कम्युनिकेशन नहीं होता है तो चीज़ें ख़त्म हैं। ऐसा बिल्कुल भी नेगेटिव माइंडसेट मत बनाया करो। एट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड क्यों है यूनिवर्स यहाँ पे? एट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड का इंडिकेशन क्या है? एट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड का इंडिकेशन क्या है? प्लीज़ डिवाइन गाइड करें। एट ऑफ सोर्ड्स के कार्ड का इंडिकेशन क्या है? The moon का कार्ड है, पेज ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। इंसान ने आपसे चीज़ें बहुत छुपाई हैं जिसके लिए आप बहुत हर्ट हो, वो भी बहुत हर्ट है, लेकिन उस वजह से डिस्टेंस बहुत आ गया है, आप दोनों का डिस्टेंस बहुत बढ़ गया है और जिस डिस्टेंस की वजह से आप बहुत ही ज़्यादा मुझे परेशान वाले जोन में दिख रहे हो, उस डिस्टेंस की वजह से आप मुझे ऐसा फील होता है अंदर ही अंदर ना एक उदासी बहुत चल रही है पर्सन के माइंड में। लेकिन किसी प्रकार की गुड न्यूज़ मिल सकती है, किसी प्रकार का खुशखबरी आपके पास आ सकती है कि ये इंसान अनएक्सपेक्टेड वे में कम्युनिकेट करेगा या बातचीत करेगा। भले वो अभी नहीं कर रहा है लेकिन आने वाले में ज़रूर करेगा, उस चीज़ का आप ज़रूर वेट करें। फोर ऑफ सोर्ड्स का कार्ड क्या इंडिकेशन दे रहा है? लास्ट फोर ऑफ सोर्ड्स का कार्ड क्या इंडिकेशन दे रहा है डिवाइन? फोर ऑफ सोर्ड्स का कार्ड क्या एक इंडिकेशन दे रहा है मेरे व्यूअर्स को? We have seven of pentacles and we have ace of swords. Okay, मेंटली ड्रेन शुरुआत से ही है, जो मैंने आपको बात बताई थी, और वो देखो यहाँ पर भी बता रहा है। वो इंसान चीज़ों को लेके सोचता तो है, लेकिन आप दोनों के रिलेशनशिप में चीज़ें बढ़िया होगी, अनएक्सपेक्टेड डिसीजंस बनेंगे और ये डिसीजंस रीयूनियन रिकन्सिलेशन के लिए होगा। मैंने कार्ड रीडिंग अभी जितनी करी, मुझे ऐसा तो नहीं लगता है कि वो इंसान चीज़ें ख़त्म करने की कोशिश करता है या वो इंसान मूव ऑन कर चुका है या वो इंसान चीज़ें ख़त्म करना चाहता है। कहीं ना कहीं हमेशा मुझे एक न्यू बिगनिंग दिखी है, एक अच्छा जोन दिखा है, एक अच्छा समय दिखा है, गुड न्यूज़ का समय दिखा है, एक अच्छी न्यू बिगनिंग का समय दिखा है। Cards are very positive, indications cards के बड़े खूबसूरत आए हैं, लेकिन एक सबसे बड़ी बात जो मैं आपको बोलना चाहती हूँ, क्लैरिफाई करना चाहती हूँ, जितने लोगों ने यहाँ तक रीडिंग्स देखी है, अगर आपने जिस इंसान का नाम आज इस रीडिंग में रखा है अपने मन में, मुझे नहीं पता, मैं सिर्फ यहाँ पर आपको बता रही हूँ कि वो थर्ड पार्टी हो सकती है, वो फैमिली का हो सकता है, वो रिलेशनशिप मेजर तो मुझे रिलेशनशिप ही जोन ज़्यादा दिख रहा है, जो जिस प्रकार से कार्ड्स में रियूनियन रीयूनियन दिखा रहा है। तो मैं आपको क्लियरली एक बात बोलती हूँ कि ज़्यादा ओवर थिंक चीज़ों को लेकर ना करें, चीज़ों को टाइम दे, क्योंकि जिस इंसान के बारे में आपने क्वेश्चन रखा है वो अभी नहीं, आगे आने वाले समय में आएगा। एहसास उसको बहुत है, स्टैंड वो ले नहीं पा रहा है, लेकिन धीरे अंदर ही अंदर you know इस चीज़ के बारे में बहुत सोचता है, जिसके बारे में आपको एक ना एक दिन ज़रूर पता चल जाएगा कि हाँ वो आज भी आपको लेके सोच रहा है और मूव ऑन नहीं कर रहा। चलिए फटाफट लेते हैं एंजल का गाइडेंस क्या है, एंजल का गाइडेंस इस सिचुएशन में डिवाइन गाइड करें। ये मेरे व्यूअर ने जिस भी पर्सन का नाम रखा है आज इन रीडिंग्स में, इन दोनों के रिलेशनशिप के लिए क्या गाइडेंस है, एंजल गाइडेंस दीजिए, डिवाइन एंजल्स गाइडेंस दीजिए और हमें बताएं कि जो भी व्यूअर ने पर्सन का नाम लिया है उनके साथ का रिलेशनशिप का फ्यूचर कैसा है। प्लीज़ एंजल्स गाइड करें। Okay, helpful people, someone is going to help you unexpectedly और इस रिलेशन को खूबसूरत बनाने की कोशिश करेंगे। और ये हेल्प कोई नहीं यूनिवर्स ही है, ये हेल्प कोई नहीं एंजल्स ही है जो दोनों को कनेक्ट करेगी, जो दोनों के साथ रिलेशनशिप को ठीक करने की कोशिश करेगी। देखो भाई, फॉरगिवनेस, KARMA का कार्ड, KARMA के बारे में बात करी है और फॉरगिवनेस का कार्ड आ गया है। अब बताओ आपको और क्या चाहिए। आज पूरी रीडिंग में मैंने सबसे बड़ा संकेत, चलो पूरी रीडिंग्स के बाद यही मिल गया है, फॉरगिवनेस का कार्ड आया है। कोई हेल्प भी करेगा और वो कोई हेल्प नहीं, एंजल्स ही हेल्प करेंगे और आपको वो फॉरगिवनेस, वो माफ़ी लेकर आके देंगे जो आप डिज़ायर करते हो। तो अब तो हंड्रेड परसेंट सच है, एंजल्स ने भी बोल दिया है, बस पेशेंस रखो, चीज़ों को डील करो। एक लास्ट कार्ड और निकालूंगी, एक लास्ट कार्ड मैं और निकालूंगी आज के दिन का, एक लास्ट कार्ड। चलो भाई दो आ गए, दो आ गए कार्ड्स। एक कार्ड बोला एंजल्स ने, दो कार्ड दे दिए। पहला कार्ड आ गया है सक्सेस का और दूसरा कार्ड आ गया है रेडी का। मतलब देखो ध्यान से सुनना मेरी बात, हेल्प भी मिलेगी, वो माफ़ी, वो फॉरगिवनेस भी मिलेगी, उसके लिए आप तैयार रहो। ये जो भी आपने सिचुएशन रखी उसमें आपको ओवरऑल सक्सेस मिलने वाला है। Can you see this? कितना बड़ा, कितना प्यारा गाइडेंस आज हमें मिला है एंजल्स के थ्रू। क्या आप इस चीज़ को समझ पा रहे हो? क्या आप इस चीज़ को नोटिस कर पा रहे हो जो आज एंजल्स हमें बताना चाह रही हैं? लेकिन अगर इसे समझ पा रहे हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना I deserve the forgiveness, I deserve the forgiveness. इसको ज़रूर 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 लिखना। अगर ये भी नहीं लिखना चाहते तो ये ज़रूर लिखना I am ready, I am ready करके भी आप लिखोगे तो चीज़ें फेवरेबल बनना शुरू हो जाएगी। इसके अलावा और कुछ नहीं करना है, जो बातें मैंने बताई हैं उसका ध्यान देना है। ऐसा बिल्कुल भी मत सोचना चीज़ें एंड हो गई हैं, चीज़ें बेटर होगी, अनएक्सपेक्टेड वे में होगी। तैयार हो जाओ मैसिव शिफ्ट के लिए। आज जो हमने रीडिंग करी है कि क्या KARMA काम करेगा, बिल्कुल करेगा, हंड्रेड परसेंट करेगा, और वो हमें फॉरगिवनेस लाकर ज़रूर देगा। मेरे साथ सब मिलकर बोलेंगे राधे राधे।